स्टूडेंट्स, सो कल मैंने आपको एक्सरसाइज 2.4 के क्वेश्चन नंबर 1 टू 5 तक बता दिए थे। आज मैं आपको क्वेश्चन नंबर 6 टू 6, 7, 8 एंड 9 रिमेनिंग क्वेश्चन बता देता हूँ और यही आपका होमवर्क होगा, आपको फेयर कॉपी में इन क्वेश्चंस को करना है। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। There is a narrow rectangular plot reserve for a school in Maholi village. The length and breadth of the plot are in the ratio of 11 ratio 4 at the rate of rupees 100 per meter. It will cost the village panchayat rupees 75,000 to fence the plot. What are the dimension of the plot? मैंने आपको पहले ही बताया था कि रेशियो जहाँ पर भी हो वहाँ पर आप वेरिएबल्स उसको मल्टीप्लाई कर दोगे, तो यहाँ पर जो लेंथ हो जाएगी and breadth of the plot is 11 m and 4m respectively. Okay, so अब सबसे बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि कॉस्ट जो दी जा रही है it will cost the village panchayat of rupees 75,000 और जो इसको फेंसिंग करने का रेट है वो हंड्रेड रुपीज़ पर मीटर है। ठीक है, तो टोटल कॉस्ट जो दी जा रही है उसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो कितना पेरीमीटर होगा, पेरीमीटर निकल जाएगा कि नहीं। तो टोटल कॉस्ट अपॉन पर मीटर की कॉस्ट, तो 750 इसका पेरीमीटर आ जाएगा। उसके बाद रेक्टेंगुलर इसका शेप है, तो रेक्टेंगल का पेरीमीटर जानते ही हैं 2 ब्रैकेट एल प्लस बी, जहाँ पर एल है वहाँ पर इलेवन एम और जहाँ पर, जहाँ पर, जहाँ पर एल है वहाँ पर इलेवन एम। एम की जगह आप कोई वेरिएबल ले सकते हो, ऐसा नहीं कि एम ही लेना है आपको, X Y Z A to Z तक आप कोई भी ले सकते हो। तो इलेवन एम ले लें या फिर इलेवन एक्स ले लें, तो two eleven x plus four x इसको seven fifty, eleven x four x दोनों ही लाइक टर्म है, तो यहाँ पर ऐड हो जाएंगे तो fifteen x, two multiply fifteen x इसको सेवन फिफ्टी, थर्टी एक्स इसको सेवन फिफ्टी, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी 25। जब एक्स की वैल्यू 25 आ गई तो लेंथ ऑफ निकल आएंगे इलेवन एक्स और फोर एक्स में आप उसकी वैल्यू रख दोगे तो यहाँ पर उसकी वैल्यू आ जाएगी 275 मीटर एंड 100 मीटर। ठीक है, तो ऊपर मैंने आपको इलेवन एम बोला तो इलेवन एम नहीं, इलेवन एक्स मीटर है। ठीक है, और फोर एक्स मीटर मैंने आपको पहले ही बोला था वेरिएबल का मल्टीप्लाई आप जब भी रेशियो देखो तुरंत वेरिएबल को मल्टीप्लाई करके उसको नंबर में कन्वर्ट कर लोगे रेशियो से हटा करके। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर 7, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
ध्यान से देखना है। Hasan buys two kinds of cloth material for school uniform. Shirt material that cost him rupees 50 per meter and trouser material that cost him rupees 90 per meter. For every 3 meters of the shirt material, he buys 2 meter of the trouser material. He sells the material at 12% and 10% profit respectively. His total sale is 36,600. How much trouser material did he buy? ठीक है, तो ratio of the shirt material to the trouser material आपको दिया हुआ है। For every 3 metre of the material shirt material he buys 2 metre of the trouser material. ठीक है, तो यहाँ पर रेशियो एक टाइप में दिया हुआ है, तो थ्री रेशियो टू को आपने ना बोला था कि आपको उसमें वेरिएबल को मल्टीप्लाई कर देना है, तो जो शर्ट का मटेरियल हो जाएगा वो कितना खरीद रहा है, लगभग थ्री एक्स मीटर, और जो ट्राउज़र है उसका मटेरियल कितना खरीद रहा है, टू एक्स मीटर। ठीक है, तो three x metre and two x metre. अब यहाँ पर आप उसकी कॉस्ट निकाल लो, तो जो शर्ट है उसकी कॉस्ट है फिफ्टी रुपीज़ पर मीटर और ट्राउज़र की कॉस्ट है ninety rupees per metre. Okay, so total cost shirt की कितनी हो जाएगी, थ्री मीटर अगर उसको ख़रीदना है तो one hundred fifty x metre, और टोटल कॉस्ट ट्राउज़र की कितनी हो जाएगी अगर उसको टू मीटर ख़रीदना है तो वन है एटी एक्स मीटर। अब यहाँ पर सेलिंग प्राइस निकालेंगे, सेलिंग प्राइस शर्ट का, तो सेलिंग प्राइस शर्ट का निकालने के लिए आप सेलिंग प्राइस होता क्या है, सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस समझ लेते हैं क्या होता है। ठीक है, आप कभी शॉप में जाते हो कोई चीज़ खरीदने, तो शॉपकीपर जो होता है वो उसके पास ऐसा तो है नहीं कि उस चीज़ की, आ, उसके उस चीज़ का पहले, पहले से ही उसके पास सामान होगा, वो कहीं से परचेज करके लेके आया, जैसे आप उससे परचेज कर रहे हो वैसे वो भी किसी से परचेज करता होगा। सपोज दैट कोई चीज़ आप खरीदने गए कॉपी, ठीक है, कोई नोटबुक खरीदने गए, नोटबुक आपने कहा कि एक नोटबुक दे दो, तो वो नोटबुक उसने कहा कि सर ये नोटबुक फिफ्टीन रुपीज़ की है, तो दैट मीन्स फिफ्टीन रुपीज़ की है, फिफ्टीन रुपीज़ उस शॉपकीपर के लिए सेलिंग प्राइस है, वो उसका सेलिंग प्राइस है। लेकिन वो जो मार्केट से शॉपकीपर लेके आया है वो उस शॉपकीपर मार्केट से उसको टेन रुपीज़ में लेके आया है, दैट मीन्स टेन उसका कॉस्ट प्राइस हो गया जो मार्केट से लेके आया है, और फाइव रुपीज़ उसने उस पर प्रॉफिट ऐड कर दिया। ओके, और टेन प्लस फाइव कितना हो गया, fifteen rupees is the selling price. आप यहाँ पर अपोजिट ले लें आपके लिए, तो आप जा रहे हो शॉपकीपर के पास, तो आप उससे फिफ्टीन रुपीज़ में उसको परचेज कर रहे हो। आपने कहा अब इसका यूज़ नहीं है, हम इसको किसी दूसरे को देना चाहते हैं, तो अब आपने क्या किया, उसको ट्वेंटी रुपीज़ में किसी दूसरे को दे दिया जिसको यूज़ है। दैट मीन्स आपने परचेज किया फिफ्टीन में, दैट मीन्स आपके लिए कॉस्ट प्राइस कितना हो गया फिफ्टीन, और जब किसी दूसरे को बेचा तो फिफ्टीन रुपीज़ तो कॉस्ट प्राइस था, प्लस फाइव रुपीज़ आपने प्रॉफिट इसमें अर्न किया, तो ट्वेंटी रुपीज़ इसका सेलिंग प्राइस हो गया टोटल। तो यहाँ पर सेलिंग प्राइस निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, कॉस्ट प्राइस शर्ट का दिया हुआ है वन फिफ्टी एक्स और शर्ट पे जो प्रॉफिट अर्न कर रहा है वो ट्वेल्व परसेंट का अर्न कर रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पर वन फिफ्टी एक्स, सभी लोग कंपेयरिंग क्वांटिटीज़ में परसेंटेज निकालना सीख चुके हैं, तो यहाँ पर वन फिफ्टी एक्स का ट्वेल्व परसेंट निकालेंगे तो one fifty x of twelve percent, that means of का मीन्स क्या होता है मल्टीप्लाई, और ट्वेल्व परसेंट का मीन्स क्या होता है ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड। तो one fifty x multiply twelve upon hundred को हम ऐड कर देंगे, ये प्रॉफिट हो गया, और हम ऐड किससे कर देंगे कॉस्ट प्राइस से। तो यहाँ पर one fifty x plus one fifty x multiply twelve upon hundred, that means one sixty eight x total selling price हो जाएगा शर्ट का। कितनी मीटर? थ्री मीटर। उसके बाद आते हैं selling price of the trouser material. तो ट्राउजर मटेरियल का जो सेलिंग प्राइस होगा वो भी वैसे ही निकलेगा और टोटल जो आएगा वो आएगा one and ninety eight x और two metre trouser material. Okay, अब यहाँ पर दोनों की जो कॉस्ट है लिखा हुआ है इस total sale is thirty six thousand six hundred, तो दोनों को ऐड कर देना है, दोनों को क्या कर देना है ऐड कर देना है, और किसके इक्वल कर देना है टोटल सेल के इक्वल कर देना है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल आएगी three hundred sixty six x equal three thousand thirty six thousand six hundred, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी हंड्रेड। जब एक्स की वैल्यू हंड्रेड आ गई तो आपसे पूछ क्या रहा था कि उसने how much trouser material did he buy, तो कि उसने कितना टोटल ट्राउजर मटेरियल बाय किया, तो उसने बाय किया two hundred metre trouser material, क्योंकि यहाँ पर टू एक्स था तो two x that means x की वैल्यू हंड्रेड आई तो two multiply hundred that means two hundred metre trouser material did he buy. Okay, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, question number eight, half of herd of the deer are grazing in the field and three fourth of the remaining are playing nearby. The rest nine are drinking water from the pond. Find the number of deer in the herd. ठीक है, अब चारवाहा है उसमें जो है कुछ हिरण है वो ग्रेजिंग मीन्स चल रही हैं घास को। उसके बाद कुछ जो है उसके नियर बाई कुछ means half of the deer, total की हाफ, तो लेट कर लेंगे, let the total number of deer is x, तो इसकी half that means x upon two क्या कर रही हैं ग्रेजिंग कर रही हैं। As per the condition we have x upon two deer are grazing in the field, remaining number of and the third fourth of the remaining. अब रिमेनिंग कितनी बची है एक्स अपॉन टू, इसकी भी third fourth that means three upon four multiply x upon two, तो हो जाएगा three x upon eight are playing nearby. वो थ्री एक्स अपॉन एट क्या कर रही हैं playing nearby, and rest of the deer that means rest of the deer means they are the rest nine are drinking water from the pond. अब इसमें से भी जो बची हुई नाइन उसका उनको उन्होंने आपको अमाउंट दे दिया, उसका इन्होंने काउंट दे दिया, तो नाइन जो है वो drinking water in the pond, वो वाटर ड्रिंक कर रही हैं। तो अब टोटल कितनी डियर हो गई, तो इनको सबको जितनी भी आपने एक्टिविटीज़ में डियर को कंबाइन किया, उनको सबको ऐड करके टोटल नंबर ऑफ़ डियर के इक्वल कर दो। तो सबसे पहले ग्रेजिंग कर रही थी एक्स अपॉन टू, फिर प्लेइंग कर रही थी थ्री एक्स अपॉन एट, और फिर ड्रिंकिंग वाटर कर रही थी नाइन, और इन सबको ऐड करके एक्स के इक्वल कर दोगे तो वहाँ पर एक आपकी लीनियर इक्वेशन बन जाएगी। सो सबसे पहले डिनोमिनेटर को आप इक्वल करोगे तो डिनोमिनेटर को इक्वल करने के लिए एलसीएम लोगे तो एट एलसीएम हो जाएगा। तो four x plus three x plus seventy two is equals to x हो जाएगा। यहाँ से आप सॉल्व कर लोगे तो सॉल्व करने के बाद four x plus three x plus seventy two is equals to eight x, क्योंकि एट उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा डिनोमिनेटर का जो होगा, जो एलसीएम लिया आपने। अब लाइक टर्म को ऐड कर दो और अनलाइक टर्म्स को मीन्स कांस्टेंट टर्म को आप ट्रांसपोर्ट कर दो कांस्टेंट के पास। तो यहाँ सेवेंटी टू जो है वो एक सिंगल कांस्टेंट टर्म है जिसको आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हो राइट हैंड साइड में, ठीक है। और जो उधर या फिर आप ऐसा करो कि इधर का जो वेरिएबल है सेवन एक्स वो आप ट्रांसपोर्ट कर दो राइट हैंड साइड में, तो साइन चेंज हो जाएगा, तो seventy two is equals to minus का seventy two is equals to eight x minus seven x हो जाएगा, तो seventy two is equals to x, that means x की वैल्यू कितनी आ गई seventy two. Total number of deer कितनी है सेवेंटी टू। तो आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा। इसके बाद आते हैं question number nine, last question इस एक्सरसाइज का। Grandfather is ten times older than his granddaughter, he is also fifty four year older than her, find their present ages. तो एज के क्वेश्चन मैं आपके कॉपी करा चुका हूँ, ये आपको क्वेश्चन अपने मन से करना है। कोई प्रॉब्लम होती है यूट्यूब में कमेंट बॉक्स सेक्शन में आप लिख सकते हो, पर्सनली भी कांटेक्ट कर सकते हो। और इसका जो नोट्स है वो आपको फेयर नोटबुक में सारे क्वेश्चन उसके आगे कर लेने हैं, ठीक है। Six seven eight nine four question ही है ओनली। क्वेश्चन जरूर लिखोगे, उसके बाद उसका सोल्यूशन लिखोगे। नीट एंड क्लियर राइटिंग में होमवर्क होना चाहिए। And show me after three, so show me before three P M. Okay, thank you for listening me, have a nice day.